अब देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका बिग बॉस OTT सीजन 3 का है फिनाले और फिनाले से पहले घर के अंदर हो गया है फामिली मीट जी हाँ फिनाले की रात में ही हुआ है फामिली मीट और इस दौरान क्रतिका की मॉम भी पहुंचे है घर के अंदर क्रतिका मा को देखकर काफी भावुक हो जाएगी तो वही मा की भी आके हो जाएगी नाम पर क्या पता है आपको की क्रतिका की मा ने क्या दिया है उसको special message जो की उसे जीत तक आगे लेकर जाएगा अगर नहीं चानते तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ आकर कार पूरी ख ख़बर क्या है जैसा कि हम सुख जानते हैं टॉप फाइव में तो कृतिका मले पहुंच गई लेकिन टॉप फाइव में पहुंचते ही घरवाले कृतिका के खिलाफ हो गई क्यूंकि हर किसी को लगता है कि कृतिका बिलकुल भी डिजर्विंग कैनिडेट नहीं है उन्हें टॉप फाइव में नहीं होना चाहिए था पर गाइज जब मा आती है घर के अंदर तो कृतिका भावग हो जाती है मा को देखती रहती है और मा से लिपट जाती है फिर क्या था मा भी बेटी से लिपट कर उसे यही कहती है डरने की जरूरत नहीं है हिम्मत हाडने की जरूरत नहीं है बस आगे बढ़ते जाओ जीत से तुम्हारा सामना खुद हो जाएगा जीहां मा ने दिया है बेटी को जीत का मंत्र क्या जीत पाईगी क्रिटिका देखना दल्चस्प होगा लेकिन वही रिपोर्ट्स दावा कर रही है क क्रिटिका मलिक का एविक्शन हो चुका है टॉप फाइब में तो वह पहुंची लेकिन टॉप थ्री में वो अपनी एंट्री नहीं करवा पाई है जी हां सना मकबूल अब टॉप थ्री में पहुंची है रणवीर शौरी भीखर से आउट हो चुके हैं वही जो साइकेतन है उनका भी एविक्शन हो चुका है अब बस मुकाबला कहा जा रहा है कि सना मकबूल और नैजी के बीच है कौन मारेगा बाजी देखना दिल्चस्प होगा वही कृतिका के आँखों से निकले आसू मा देकर भाव उख हो गई है इस वीडियो में ताहीं